नमस्कार दोस्तों, रसोई Kitchen में आपका स्वागत है। आज की recipe है खट्टे मीठे नींबू के अचार की। चलिए बनाते हैं। ये हमने बीस नींबू ले लिए हैं। ये नींबू में कांटे के निशान हैं। ये नींबू बिल्कुल फ्रेश हैं, ताज़े हैं और बहुत ही रसीले हैं। ऐसे ही नींबू हमको अचार के लिए चाहिए। सड़े नींबू ना लें, वरना अचार हमारा ख़राब हो जाएगा। बीस नींबू हैं। चार टेबल स्पून नमक, दो टेबल स्पून अजवाइन, दो टेबल स्पून काला नमक, एक टेबल स्पून काली मिर्च, एक सूखा डिब्बा लेंगे जिसमें हम नींबू का अचार रखेंगे, तीन सौ ग्राम चीनी, एक बाउल लेंगे, एक चाकू लेंगे जिससे हम नींबू काटेंगे। मसाला को हम मिक्स कर लेते हैं। काला नमक, सफ़ेद नमक, अजवाइन को हमने दरदरा पीस लिया मिक्सी जार में। काली मिर्च को भी हमने पीस लिया है। चारों चीज़ों को हम एक साथ मिक्स कर देंगे। इसको हम एक बगल रख देंगे। अब नींबू को काट कर तैयार कर लेते हैं। चार पीसों में नींबू को काटना है। नींबू को काट लेंगे, अलग नहीं करेंगे। सारे नींबू को काट कर तैयार कर लेंगे। बहुत ही कम मसाले से ये नींबू का अचार बनकर तैयार होता है। सारे नींबू हमारे कट कर तैयार हो गए हैं। अब इसमें हम ये मसाला भरेंगे। जितना आ सके उतना ही डालें। आप इसको दो तीन साल तक रख कर खा सकते हैं। ये पेट के लिए बहुत ही फ़ायदे वाला है।
तेल की इसमें ज़रूरत नहीं पड़ती, बिना तेल का बनता है। बस जब भी अचार ये बन जाए तो पानी इसमें न जाने पाए। और इसको हम धूप में पंद्रह दिन तक रखेंगे, उसके बाद हम चीनी डालेंगे। एक सूखा डब्बा लेंगे हम, उसी में डालते जाएँगे। बाद में हम कांच के जार में डालेंगे। अभी हम डिब्बा में ही रखेंगे क्योंकि कांच का जार बहुत ही नाजुक होता है। धूप में रखने से हाथों से छूट जाए तो टूट सकता है, इसीलिए आप कोई भी प्लास्टिक का डिब्बा ही लें। सारे नींबू हमारे भरकर तैयार हो गए हैं। बिना तेल और मसाले का यह अचार बनकर तैयार हो जाएगा। अब इसको हम पंद्रह दिन तक धूप में रखेंगे। धूप में रखने के बाद पंद्रह दिन फिर हम चीनी डालेंगे। ये हमने तीन सौ ग्राम चीनी लिया है। इसको बंद करके हम धूप में रखेंगे कि इसमें कोई धूल ना जाने पाए। पंद्रह दिन के बाद देखिए अचार हमारा अच्छे से गल गया है। इसमें रसा भी निकल आया है। अब हम चीनी डालेंगे। चीनी को डालकर हम दो तीन दिन और धूप में रखेंगे। चीनी को अच्छे से मिक्स कर देंगे। चीनी अब दो तीन दिन बाद बिल्कुल पिघल जाएगी। चार दिन के लिए हम धूप में रखे हैं। चार दिन के बाद हम कांच के एक सूखा जार लेंगे। जार को हमने पहले धुल लिया है और फिर धूप में सुखाकर अब इसमें हम नींबू का अचार स्टोर करके रख देंगे। देखिए चीनी हमारी अच्छे से पिघल गई है। अब इस कांच के जार में हम भर देंगे। आप इसको चाहे जितने दिन रख कर खा सकते हैं, दो तीन साल जितने भी दिन, मगर जब भी निकालें अचार तो चम्मच से ही निकालें और पानी बिल्कुल ना लगा हो। अचार हमारा बनकर तैयार हो चुका है। अब इसको धूप में नहीं रखने की ज़रूरत है। अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। देखने के लिए धन्यवाद।